आज की जो रेमेडी है इसका मेन इंग्रेडिएंट है एलोवेरा जेल और विटामिन ई कैप्सूल। दोनों हमारे हेल्थ के लिए, हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं Anshu वेलकम करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने channel natural beauty with Anshu में। तो फ्रेंड, आज की जो रेमेडी है उसे आप दो तरह से अप्लाई कर सकते हैं। उसे आप नाइट में भी अप्लाई करके ओवरनाइट के लिए इसे छोड़ सकते हैं। सुबह आप देखेंगे कि आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी, ग्लोइंग हो जाएगी। और अगर आपको कहीं जाना है, शादी में, पार्टी में, अगर पे ही आपके कोई फेस्टिवल है, आपको मेकअप करना है, तो मेकअप करने के 10 से 15 मिनट पहले आप इसे अगर अप्लाई कर लेते हैं तो आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएगी, हील हो जाएगी। और जब हमारी स्किन हाइड्रेट रहती है, उसके ऊपर हम कोई भी मेकअप करते हैं तो हमारा मेकअप जल्दी ख़राब नहीं होता है, स्मज नहीं होता है। तो आज की रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टिव है और अच्छी बात यह है कि आप इसे स्टोर करके कम से कम 10 से 15 दिनों तक रख सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, जब हम हफ्ते में हमें 2-3 बार कोई रेमेडी अप्लाई करनी होती है तो हम वहीं पे उसको छोड़ देते हैं। हमें ऐसा लगता है कौन बनाते बैठेगा। <laughs> मुझे कमेंट भी आते हैं कि इतना हो नहीं पाता है, इतना कौन करेगा। तो फ्रेंड, ये DIY remedy है, थोड़ा तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आप पार्लर में जाते हैं, आप चुपचाप से बैठ जाते हैं और आपको सारी ट्रीटमेंट वहाँ पे मिल जाती है, लेकिन वहाँ पे आपका समय भी जाता है, पैसा भी जाता है। तो घर पे ना आपका समय जाने वाला है बहुत ज़्यादा। मुश्किल से कोई DIY remedy हम बनाते हैं तो 15 से 20 मिनट लगता है और ना ही आपका पैसा जाने वाला है। तो थोड़ी सी मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी। अगर थोड़ी सी मेहनत कर लेते हैं तो हमारी स्किन डैमेज नहीं होती है, हमारी स्किन डल नहीं पड़ती है जल्दी, और हमारे फेस पे केमिकल वाले प्रोडक्ट जब नहीं यूज होते हैं तो हमारी स्किन पे फाइन लाइन झुर्रियाँ नहीं आती हैं, हमेशा ग्लो बना रहता है हमारे फेस पे। तो थोड़ा सा मेहनत कर लिया करो फ्रेंड, हमारे लिए ही अच्छा रहता है। ये हमें पहले समझ में नहीं आता है, जब हमारी स्किन डैमेज हो जाती है बाद में, तब हमें ये समझ में आता है। तो बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है फ्रेंड। अगर मेकअप करने के 10 से 15 मिनट पहले आप इसे अप्लाई करते हैं तो आपका मेकअप जो है लॉन्ग लास्टिंग बनेगा, जल्दी स्मज नहीं होगा। बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है ये। तो चलिए देख लेते हैं कि हमें इसे बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। और अगर रेमेडी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है।
ये रेमेडी बनाने के लिए हमें चाहिए एक छोटा सा कंटेनर, क्योंकि हमें इस रेमेडी को स्टोर करके रखना है तो इसके लिए कंटेनर ज़रूरी है। तो ये क्रीम की है फ्रेंड, अगर आपके पास इस तरह की रहती है तो आप उसे फेंकिए मत, उसे रखिए, बहुत काम की होती है। और अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ इसमें 2 चम्मच के करीब एलोवेरा जेल। ये पतंजलि का एलोवेरा जेल है, आप देखते होंगे मोस्टली मैं यही अप्लाई करती हूँ, मुझे बहुत सूट करता है, बहुत ही अच्छा है ये एलोवेरा जेल। और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक चुटकी के करीब हल्दी। ये जो हमारी किचन वाली हल्दी है वही है, ये गांठ वाली हल्दी है, मैं इसे बना के रखी हूँ। कभी-कभी मैं कस्तूरी हल्दी भी अप्लाई करती हूँ जो ऑनलाइन लेती हूँ, और देखते होंगे आप लोग मेरी रेमेडी में। और ये गांठ वाली हल्दी है, उसे मैं बना के रखी हूँ स्टोर करके, तो वही मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ।
और उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है विटामिन ए कैप्सूल। मैं यहाँ पे एक कैप्सूल ले रही हूँ क्योंकि इस रेमेडी को हमें वन वीक के लिए स्टोर करके रखना है, तो एक कैप्सूल इनफ हो गया। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब आप इसे मिक्स करेंगे एक से दो मिनट तक आप देखेंगे कि इसका टेक्सचर जो है बिल्कुल क्रीमी क्रीमी सा हो गया है, स्मूथ सा हो गया है। तो इस तरह से हमें कंटिन्यू इसे मिक्स करना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये लग रहा है कि जो मार्केट वाली हमारी क्रीम होती है, जेल होता है, सेम टू सेम उसके जैसा ही लग रहा है। तो अब हम इसे अप्लाई कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे अपने हैंड पे भी, जैसे कि अभी सर्दियों का मौसम स्टार्ट होने वाला है, तो इस तरह से आप बना के स्टोर करके रख लीजिए। अपने हैंड पे, लेग्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं। स्किन हमारी बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। और इसे सेम हमें फेस पे भी अप्लाई करना है। अब नाइट में अप्लाई करके छोड़ दीजिए। आप देख पाएंगे सुबह उठ के कि अमेजिंग रिजल्ट आप लोगों को मिलने वाला है। हमारी स्किन एकदम स्मूथ हो जाएगी, ग्लोइंग हो जाएगी। और इसे अप्लाई करने के बाद आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपकी स्किन ऑयली हो गई है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं लगेगी। आपको फेस पे टैप टैप करके लगाना है और एक से दो मिनट तक बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करना है, जिससे कि हमारे स्किन के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। और जब भी कोई सीरम या कोई ऑयल आप अपने फेस पे अप्लाई करते हैं तो थोड़ा सा मसाज करते हुए अप्लाई कीजिए, इससे हमारा ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है। और जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है तो हमारी स्किन अंदर से ग्लो करती है। और यहाँ पे जो भी इंग्रेडिएंट हमने लिया है, हल्दी, aloe vera gel, vitamin E capsule, सारे के सारे बहुत ही पावरफुल है, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इनके इस्तेमाल से हमारी स्किन टाइट हो जाएगी, ग्लोइंग हो जाएगी और हमारे फेस पे एजिंग की जितनी भी निशानियां हैं रिमूव हो जाएंगी। तो आई होप फ्रेंड आज की जो रेमेडी है आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर थोड़ी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, जिससे कि मैं कोई भी रेमेडी शेयर करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं एक ऐसे यूजफुल रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।